आंध्र प्रदेश के तिरुपति बालाजी मंदिर प्रसाद विवाद के बाद जो देश के अलग अलग धार्मिक स्थल हैं वहाँ के भी वहाँ के जो प्रसाद हैं उसकी पवित्रता और गुणवत्ता को लेकर खास ध्यान दिया जा रहा है। इस समय मौजूद हैं वाराणसी के काशी विश्वनाथ धाम में। हमारे साथ बातचीत के लिए जुड़े हैं एसडीएम शंभू शरण जी, हम उनसे बात करेंगे। सर, मंदिर परिसर का जो प्रसाद है वो कैसे तैयार किया जाता है यहाँ?
देखिए, हमारी प्रसाद की परंपरा बिल्कुल तय है। सबसे पहले तो बाबा को जो भोग लगता है वो हमारे पुजारी ही निर्मित करते हैं और सिर्फ हमारे पुजारी के द्वारा निर्मित ही भोग बाबा पे चढ़ता है। उस प्रसाद के अतिरिक्त श्रद्धालुओं को घर ले जाने के लिए और पूजन के लिए जो लड्डू निर्मित होता है, उस प्रसाद में यह तय है कि केवल और केवल सनातन धर्म के मानने वाले लोग ही उस प्रसाद को बनाएंगे। प्रसाद में लड्डू बनाने में जिन मटेरियल का उपयोग होता है उसकी गुणवत्ता और उनका मानक उच्चतम स्तर पर रखा जाता है। उसमें जो घी यूज़ होता है उस घी को यूज़ करने से पहले हम लोग निश्चित ये सुनिश्चित कराते हैं कि उनकी लैब रिपोर्ट हमारे पास हो और लैब रिपोर्ट बिल्कुल ओके हो उसकी। इसके बाद जब वो प्रसाद बन कर के मंदिर में बिक्री हो रहा होता है तो उत्तर प्रदेश के फूड एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट के द्वारा उसका हमेशा रैंडमली बेसिस पे उसका सैंपलिंग कराया जाता है। तो मंदिर प्रशासन शुरू से ही इस बात को लेकर के काफ़ी सचेत रहता है कि श्रद्धालुओं के हाथ में जो भी प्रसाद जा, जा रहा है वह बिल्कुल हिंदू धर्म की परंपरा के अनुरूप हो, शुद्ध हो और उसकी गुणवत्ता और मानक उच्चतम स्तर पर हो।
और सर, बीते दिनों जो दक्षिण भारत के मंदिर में प्रसाद को लेकर जो कुछ भी बातें चल रही हैं, क्या उसको लेकर भी आ, मंदिर परिसर के पूजन सामग्री हों, प्रसाद हों, उसकी निगरानी, उसके निरीक्षण को और भी मजबूत कर दिया गया और भी कुछ तैयारी की गई?
देखिए, ये तो हमारी सतत प्रक्रिया है, इस चीज़ को हम हमेशा कर रहे होते हैं। तो हम ये नहीं कहेंगे कि तिरुपति की घटना के बाद से हमने करना शुरू किया है, ये हम पहले से भी करते चले आ रहे हैं। अब इस चीज़ को और जोर दे करके कर रहे हैं ताकि कहीं कोई चूक और ना हो जाए।
शुक्रिया बातचीत के लिए। तो मंदिर प्रशासन का साफ कहना है कि यहाँ पर जो तैयार होने वाले प्रसाद हैं वो सनातन धर्मी तैयार करते हैं। इसके अलावा उसकी पवित्रता और गुणवत्ता का खास ध्यान दिया जाता है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।